दोस्तों, कई बार ज़िंदगी में हम कुछ ना कुछ गोल सेट करते हैं और कुछ महीने या कुछ साल काम करने के बाद हम भूल जाते हैं या हम पीछे हट जाते हैं। हमको लगता है कि वो गोल हम अचीव नहीं कर पाएंगे। यह होता है कि नहीं? ये बार बार होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप ज़िंदगी में परफेक्ट गोल आपको मिला है तो उसको छोड़िएगा नहीं। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन आता है कि हम गोल के ऊपर कॉन्स्टेंटली फोकस कैसे लाए, हम गोल की तरफ आगे कैसे बढ़ते रहे। ये ज़रूर आपको आ रहा होगा क्वेश्चन। अगर ऐसा आपके माइंड में आ रहा है तो आप ये वीडियो को ज़रूर देखिए। अगर आपके पास गोल आ चुका है, आपके पास अपनी लाइफ की परफेक्ट गोल आपको मिल चुका है, ये तो बहुत ही बड़ा बात है, क्योंकि परफेक्ट गोल मिलना ये आप में एक बड़ा सक्सेस है। अगर आप अपनी लाइफ में परफेक्ट गोल पा चुके हैं तो आप फर्स्ट स्टेप क्लियर कर चुके हैं। सेकेंडली, गोल की तरफ कॉन्स्टेंटली हम खुद को मोटिवेट कैसे करें। पहले तो आप जो गोल सेट किए उसका बेनिफिट्स आप ये सोचिए। अभी गोल अचीव करने के बाद इस मोमेंट में रहकर ये सोचिए कि गोल अचीव करने के बाद आपकी लाइफ में कौन सी कौन सी चेंजेस आ सकती है, आप कैसा लाइफस्टाइल होगा, आपकी सरकमफ्रेंस कैसा होगा, आपकी दिनचर्या कैसा होगा, आपकी जितना भी बेनिफिट्स है उसको एक पेन एंड पेपर में लिखिए। लिखने के बाद डेली उसको महसूस करते रहिए। आप गोल की तरफ कॉन्स्टेंटली काम तो कर रहे हैं, लेकिन ये प्रोसेस को अपनाना बहुत ही ज़रूरी है। आप जब भी डीमोटिवेट लग रहा है या आपको लग रहा है कि नहीं मैं अचीव नहीं कर सकता, तब आपको वही फीलिंग्स को, वही एहसास को फिर से दोबारा रिपीट करना पड़ेगा। आप उसको फील कीजिए, आप उसको एहसास में लीजिए, आप विजुअलाइज कीजिए जितना भी गोल बेनिफिट्स है। गोल अचीव करने के बाद आपकी लाइफ कैसा होगा, क्योंकि 99% केसेस में ये होता है कि आप दिन रात मेहनत करके बहुत बड़ी स्टेप तक पहुंच चुके हैं, लेकिन आपको पता नहीं कि आने वाले एक दो स्टेप में आपके गोल के पास आप पहुंच जाएंगे। ऐसे हमको लगता है कि नहीं, हमसे ये नहीं होगा, तो हम छोड़ देते हैं। अगर उसी समय आपके दिमाग में यह आ जाएगा कि और एक बार कोशिश कर ले, क्योंकि जो कोशिश करते हैं वो कभी हारते नहीं है।